दोस्तो आज जो मैं घरेलू नुस्खा आप सब के साथ सेर करूँगा। दोस्तो उस नुस्खे का परियोग करके आप अपनी आँखों की सबी त्रहें के समस्याओं से छुटकारा पसकते हैं। दोस्तो यदि आपकी आँखों पर चस्मा लगा हुआ है तो आपको इस नुस्खे के सिर्फ एक चम्मच का रोजाना सेवन करना चाहिए। और आपकी आँखों की रोसनी 99% तक बढ़ जाएगी। और जो आँखों के ऊपर चस्मा लगा है वो भी उतर जाएगी। आँखों में चुबन के कान यदि आपको दर्द रहता है तो दोस्तो उन सब में भी ये नुस्खा बेहत अधिक कार कर है। दोस्तो वैसे भी आज के समय में हम कंप्यूटर का मुबाइल का अधिक इस्तमाल करते हैं। आप देखेंगे कि आजकल के बच्चों की छोटी उम चुबनाएं और उनकी आँखों से इस चसमे को उतार भेंगे और ये नुस्खा आपकी उसमें हेल्प करेगा। दोस्तो वैसे भी यदि आप अपनी आँखों की रोशनी को बढ़ाना चाहते हैं तो आपको सफेद मिर्च जिसको हम भुरी मिर्च के नाम से भी जानते हैं उनका परियोग जिरूर करना चाहिएं क्योंकि ये सफेद मिर्च आँखों की रोशनी को बढ़ाने में बहुत अधिकार करा हैं लेकिन इसके इस्तमाल का भी एक तरीक हैं जो मैं आपको इस नुस्खे के अंदर बताऊंगा तो चले दोस्तो आपको बताते हैं कि आपने इ ऐसे ही 100 ग्राम अच्छे बादाम लेने हैं जिन से तेल निकला हुआ ना हो क्योंकि मार्केट में तेल निकले हुए बादाम भी आती हैं यदि आप उन बादामों का परियोग करेंगे तो आपको कोई भी भाइदा नहीं होगा तो आपने ऐसे बादामों का परियोग करना ह दोस्तो आपने क्या करना है? 100 गराम बादाम लेनी है दोस्तो बादाम आखों के रोशनी को बढ़ाने में बहुत अधिक कार करा है क्योंकि इनमें विटामिन A और E भरपूर मातरा में बाए जाता है जो आखों के रोशनी के लिए बहुत अधिक अवसक विटामिन है दूसरी चीज जो आपको इसके लिए लेनी है दोस्तो वो लेनी है सौफ दोस्तो सौफ भी आखों के रोशनी को बढ़ाने में बहुत अधिक कार करा है दोस्तो आपने सौफ लेनी है इतनी जैसे कि यह मैं ले रहा हूँ जितना आपने बादाम लिया था यानि जैसे आपने बादाम सो ग्राम लिया तो आपने सोंप पचास ग्राम लेनी है जैसे हमने भी बादाम सो ग्राम लिया था इसलिए हमने सोंप का प्रियोगिस में पचास क्राम की लेना है और आपको ये लेनी है पतले वाली सोंप आप ज सफेद मिर्च का प्रयोग करके आँखों के रोसनी बढ़ती हैं आँखों में चुबन के काण यदि आपको दर्द रहता है तो उसमें भी ये सफेद मिर्च बेहदती कार करा हैं आपने सफेद मिर्च लेनी है 25 क्राम यनि जितनी आपने सौख ली उसका आदा लेना है आपने सफेद मिर्च अब जो चोथी इसके लीए समगरी आपको चाहिए दोस्तो वह चाहिए मिर्च आपने इसके लेनी है दले वली धागा मिर्च दोस्तों आपने जो बजार में एस सिंपल मिसरी मिलती है वो थोड़ी सस्ती मिल जाती है पर आपने उसका परियोग नहीं करना है आपने इस नुस्खे के लिए नहीं गोड सक्कर का किसी भी चीज का अन्ने का परियोग नहीं करना है आपने दोस्तों धागा मिसरी का ही परिय नहीं है अब मैंने ये 50 ग्राम धागा मिसरी ले ले दोस्तों अब मैंने इस धागा मिसरी को अच्छी त्रहें से कूट लेना है मोम जस्तेव गरा में जैसे कि ये मैं कूट रहूं आपने भी ऐसे ही कूट नहीं और इस धागा मिसरी के अंदर धागा निकलता है आपने इस ध दागे का परियोग नहीं करना है, उस दागे को बाहर निकाल देना है, इसको कोट कर, और इसके बाद इन सबी सामगरी को किसी गराइंडर में डालेना है, जैसे कि ये मैंने इन सबी सामगरी को मिसरी, बादाम, सौफ और भुरी मिर्च, इन सब को इस गराइंडर में डालिया अब मैं इन सब का एक पावडर बनाऊंगा और दोस्तों ये मैंने ये पावडर बना लिया और ये हो गया दोस्तों वो आपका नुस्खा रेडी जो आपकी आँखों से इस चसमे को उतार देगा और आपकी आँखों की रोसनी को भी 99% तक बढ़ा देगा आँखों में चुबन दर्द का भी इलाज कर देगा यानि ये नुस्खा आँखों की सभी तरह की समस्याओं के लिए बहुत अधिकार कर है दोस्तों अब बात आती है इस नुस्खे के सेवन की कि आपने इस नुस्खे का प्रयोग की समय करना है और कितनी मात्रह में करना है दोस्तों आपने क्या करना है इस नुस्खे के एक चम्मच का प्रयोग हर रोज रात को सोते समय करना है एक किलास गुनगुने दूद के साथ दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे तो देखेंगे कि आप की जो आँखों पर चसमा लगा हुआ था वो उतर जाएगा धीरे धीरे आपकी आँखों की रोशनी बढ़ना सुरू हो जाएगी दोस्तो इसके साथ में आपने कुछ चीजे और करनी है जैसे आपने आँखों की एकसरसाइज करनी है आँखों की एकसराइज कैसे आपने क्या करना है दोस्तो आपने कानों की कानों पर पैरों के तलों पर और आँखों के ऊपर धीरे धीरे से देशी गाई के घी की मसाज करनी है दोस्तो आपने क्या करना है जो ये केसर होती है केसर की चाय का दिन में एक बार सेवन करना है हर रोज और ये आप एक वीक तक केसर की चाय का सेवन जरू करें इस नुश्खे को तो आप एक महिने तक खाएं लेकिन केसर की चाय का सेवन आप एक वीक तक करें इसके साथ में द इससे आँखों का गंद बाहर निकलेगा और आपकी आँखों के रोशनी तेजी से बढ़ना सुरू हो जाएगी तो दोस्तों आप भी इस नुस्खे को आज ही बनाईए और अपनी आँखों की रोशनी को बना दीजिए तो दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प